नमस्कार, स्वाकत है आपका इंडिया न्यूस 28 में ये बात करते हैं वद्रप्रदेश की कोच खास खबरों की बैतूल की मुल्ताई में भाजपा संगथन पर्व सदस्यता अभियान दो हजार चौबीस के तहट आज मुल्ताई विधान सभाकार्यशाला का आयोजन हुआ मुल्ताई में भाजपा संगथन पर्व सदस्यता अभियान दो हजार चौबीस की तहट 11 सितंबर दो हजार चौबीस को निजिलोन पर मुल्ताई विधान सभाकार्यशाला आयोजित हुई भाजपा मीडिया प्रभारी बताया कि मुल्ताई विधान सभा कार्यशाला में केंद्रिय राज्य मंत्री और बैतुम जिला सांसत दुर्गादासुई के मुल्ताई विधान सभा के विधायक चंद्रशेखर देशमुक, भाजपा जिला अध्याक्ष आदित्य बबला शुकला, जिला पंचायत अध्याक्ष राजा पवार, मंदल प्रभारी और जिला महमंत्री कमलेश सिंग, नपा अध्याक्ष वर्षा गुलेका, मुल्ताई पिर्दिलाल दहारे, पटन जनपग पंचायत अध्याक्ष सुनाली विनोधिर पाछे, जिला पंचायत सदस्य कंचन महेंद्र कासलेकक, विधान सभा सयोजक जगदीश पवार, भाजपा जिला उपाध्याक्ष मनीश माथंकर, संजे सोनी इस कार्यशाला में उपस्थित कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए केंद्रिय राज्य मंत्री डीडी विके ने कहा कि इस अभ्यान के लिए भगवान ने आपको माध्यम बनाया है विक्सित भारत की संकल्प को पुरा करने के लिए आपको अधिक से अधिक संख्या में युवाओं को पार्टी से जोड़ना है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के कुशल नेत्रित्व में भारत लगातार प्रगती कर रहा है भारत माता को परम वैभव पर पहुँचाने के लिए भाजपा की केंद्र और प्रदेश सरकार लगातार प्रयास्त हैं इसलिए भाजपा से अधिक से अधिक संख्या में लोगों को जोड़ना है विधायक चंद्रशिकर देशमुखनी कार्यशाला को संबोधित करते हुए कहा कि भाजपा के राष्ट्रिय, प्रदेश और जलासंगतन के द्वारा जो हमारे लिए लक्षिते किये हैं उनको सभी को मिलकर पूरा करना है और भाजपा परिवार में अधिक से अधिक नए सदस्यों को जोड़ना है इस सदस्यता अभियान की शुरूआत प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा 2 सितंबर को सदस्यता ग्रहं करने के साथ शुरू हुई है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्य मंत्री मोहन यादव इस अभियान के साथ आपके साथ जुड़े हैं इसलिए आपको पूरी ताकत से इस अभियान के साथ जुल कर इसे सफल बनाना है भाजपा जिला अध्यक्ष आदित्य बबला शुकला ने कार्यकरताओं को संबोधित करते हुए कहा कि देश में अभी तक लगभग 20 करोड भाजपा के सदस्य है और इसमें 10 करोड और नए सदस्य को जोड़कर भाजपा परिवार के सदस्यों की संख्या 30 करोड करने का लक्षय है जिला अध्यक्ष ने जिले के लिए 4 लाग सदस्य बनाये जाने का लक्षय रखा है इसमें प्रतेक विधान सभा के लिए 80,000 सदस्य बनाये जाने का लक्ष रखा है प्रथम चरन की शुरुआत 2 सितंबर से शुरू हुई जो 25 सितंबर तक चलेगा समवाद दाता युगराज पोटफोरी की रिपोर्ट